अलो दोस्तों लुसेंट राजस्तान जी के डेली टॉप 50 कोशन में आपका वेलकम दोस्तों तो ये वीडियो का 121 बाट है इससे पहले भी 160 बाट बनाए जा चुके हैं वो भी आप चैनल पे जाएक देख सकते हैं तो यहाँ डेली मिले वाले आपको टॉप 50 कोशन मिले वाल के इसकी दिन को मानक माना है तो 2100 केलोरी प्रती वेक्थी मानक गरीबी रेखा को निर्धारित करने के लिए शहरी शेत्र में और ग्रामिन्ड शेत्र में यह माना है 1200 केलरी ग्रामिन शेत्र में माना है और शेहरी शेत्र में 200 केलरी निक्षन है DT लकड़ावाला ने किस फॉर्मूले का निर्मान किया तो इसने किया था निर्धनता मापन के फॉर्मूले का निर्मान किया था DT लकड़ावाला ने निक्षन है राजस्तान का शेत्रफल कितना है तो 3,42,249 वर्ग किलोमेटर है राजस्तान का कुल शेत्रफल कोशन है राजस्तान की लंबाई कितनी है तो ये पूरु से पच्छिम तक की जो लंबाई है वह 889 किलोमेटर है और जो उत्तर से दक्षिन तक की लंबाई है वह 826 किलोमेटर है पूरव से पच्छिम 879 किलोमेटर और उत्तर से दक्षिन 826 किलोमेटर नेक्शन है राजस्तान का शेत्रफल भारत के शेत्रफल का कितना प्रतिशत है तो ये 10.41% है भारत के कुल शेत्रफल का राजस्तान का शेत्रफल और ये पहले स्थान पर आता है राजस्तान राज्ये शेत्रफल के मामले में नेक्षन है राज्ये की कुल इस्तलिय सीमा की लंबाई है तो 5920 किलोमेटर है कुल इस्तलिय सीमा की लंबाई राज्ये में नेक्षन है राज्यस्तान की पाकिस्तान से लगती सरवादिक लंबी सीमा वाला जिला कौन सा है तो जेसलमेर जिला है जिसकी जो सबसे ज़ाद सीमा है 471 किलोमेटर लगती है पाकिस्तान के साथ में और जो सबसे छोटा जिला है वह बिकानेर है चार जिलों की सीमा लगती है पाकिस्तान के साथ में जो की इंटरनेशनल बॉर्डर बनाते हैं राजस्तान के जिसमें जेसल मेर, बिकानेर, बाड मेर और श्री गंगानगर ये चारो जिलों की सीमा लगती है नेक्शन है राजस्तान की सीमा किस राज्ये से सरवादिक लंबाई पर लगती है तो मद्यपरदेश राज्ये से लगती है नेक्षन है राजस्तान की सीमा सबसे कम किस राज्य से लगती है तो पंजाब से तो सबसे कम लगती है और सबसे ज़्यादा मद्यप्रदेश से लगती है राजस्तान का वह जिला जिसकी सीमा सरवादिक जिलों को लगती है तो पाली जिला है जिसकी सीमा आठ जिलों को लगती है नेक्शन है राजस्तान की सीमा से लगे पडोसी राज्य है तो इसमें है दक्षिन पच्छिम में गुजरात इस्तित है दक्षिन पूरव में मद्य प्रदेश इस्तित है उत्तर में पंजाब इस्तित है उत्तर पूरव में उत्तर प्रदेश और हरियाना इस्तित है और पच्छिम की बात करें तो जो पाकिस्तान देश है वह लगा हुआ है नेक्शन है राजस्तान के किस जिले में सूरिय की किर्णों का तिरचापन सरवादिक होता है तो श्री गंगानगर जिले में सरवादिक होता है नेक्शन है राजस्तान का शेतफल इजराइल से कितना गुना है तो 17 गुना बड़ा है राजस्तान का शेतफल इजराइल से नेक्षन है राजस्तान की 1070 कीमी लंबी पाकिस्तान से लगने वाली सीमा रेखा का नाम है तो इसका रेड क्लिफ रेखा इसका नाम है नेक्षन है राजस्तान की अंतराश्टिय सीमा से लगने वाले जिले कौन से हैं तो चार जिले लगते हैं बाड मेर जेसल मेर वीकाने और श्री गंगानगर करकर रेखा राजस्तान के किस जिले से छूती हुई गुजरती है तो डुंगरपुर और बासवड़ा जिलों से दो जिले हैं जिन से होकर गुजरती है करकर रेखा निक्षन है राजस्तान में स्वरपर्थम सूर्य दोय किस जिले में होता है तो दोलपुर जिले में होता है सबसे पहले सूर्य उदे निक्षन है कौन सी परवश्रंगला प्राकतिक द्रश्टी से राज्य को दो भागों में विबाजित करती है तो अरावली परवत श्रंकला करती है सिरोय से लेकर अलवर की ओर जाती है और लगबग 470 किलो मेटर लंबी ये रेखा है जो की राजस्तान को दो भागों में विवाजित का कारिय करती है निक्षन है अरावली परवत श्रंकला की राजस्तान में कुल लंबाई कितनी है तो 550 किलोमेटर है अरावली परवत श्रंकला की कुल लंबाई जो की राजस्तान से गुजरती है निक्षन है अरावली परवश रंकला के सर्वोच परवश शिकर है तो गुरु शिकर है इसकी उचाई 727 मिटर है कुछ किताबों में 722 मिटर लिख रखा है तो दोनों ही आप्शन बिल्कुल सही है और ये माउंट अबू सिरोई में इस्तित है निक्षन है राजस्तान में संभाग और जिलों की संख्या तो संभाग 7 है और जिले 33 है निक्षन है राजस्तान में 66 अकाल किस वर्ष पढ़ा तो 1956 विकरम संवत में पढ़ा था नेक्शन है राजस्तान में मानसून वर्षा किस दिशा में बढ़ती है तो दक्षिन पच्छिम से उत्तर पूरव की दिशा में बढ़ती है मानसून वर्षा नेक शुने, राजस्तान में सर्दियों में वर्षया मुख्यते होती है तो उत्तर पच्छिम हवाओं से होती है मुख्यते वर्षया सर्दियों में नेक शुने, राजस्तान में सबसे अधिक वर्षया वाला इस्तान कौन सा है तो माउंट अबू है जहाँ पर सबसे अधिक वर्षा होती है नेक्शन है राजस्तान का सबसे अधिक वर्षा वाला जिला कौन सा है तो जहलावार जिला है नेक्शन है राजस्तान में सबसे कम वर्षा वाला जिला कौन सा है तो बासवाड़ा जिले में लंबवत चमकता है जून महा में सूर्य है नेक्शन है राजस्तान में पून मरुस्तल वाले जिले हैं तो जेसल मेर और बार मेर दो जिले हैं जो कि पून मरुस्तल वाले जिले हैं नेक्षन है उडिया पठार किस जिले में इस्तित है तो ये सिरोई जिले में इस्तित है नेक्षन है गोगुंदा और कुम्बलगट के मद्दे का भाग कहलाता है तो इसे भोराट का पठार कहते हैं निक्षन है राजस्तान में पूंटिहा वनस्पती रहित शेतर है तो समगाओं है जो कि जैसल मेर जिले में स्थित है यह पूंटिहा वनस्पती रहित शेतर है निक्षन है रेगिस्तान में रेट के विशाल लहरादार टीलों को क्या कहते हैं तो इन्हें धोरे कहते हैं जो रेट के विशाल लहरादार टीले होते हैं उन्हें धोरे कहते हैं निक्षन है अरावली श्रेनिक की दूसरी अधिक्तम उचाई की चोटी कौन सी है तो इसका नाम है सेर जो की दूसरी सबसे उची चोटी है पहली है गुरुशिकर और दूसरी है सेर निक्षन है राजस्तान का सबसे अधिक आदर जिला कौन सा है तो जहलावाड है निक्षन है राजस्तान का सबसे अधिक आद्रिस्तान कौन सा है तो माउंट अबू है सिरोई इस्तान की बात आए तो माउंट अबू लिखना है जिले की बात आए तो जहलावार लिखना है निक्षन है राजस्तान का सरवादिक शिश्क इस्तान कौन सा है तो फलोदी जोदपूर है सरवादिक शुषकिस्तान निक्षन है राजस्तान का सबसे गरम जिला कौन सा है तो चुरू है सबसे गरम जिला निक्षन है राजस्तान का सरवादिक ठंडा इस्तान कौन सा है तो माउंट आबू है सरवादिक ठंडा इस्तान निक्शने राजस्तान में सरवादिक लू और आंदियों वाला जिला कौन सा है तो गंगा नगर जिला है जहाँ पर सबसे अधिक लू और आंदियां चलती है निक्शन है राजस्तान का सरवादिक बंजर और व्यर्थ भूमी वाला जिला कौन सा है तो जिसलमे जिला है जहाँ पर सबसे अधिक बंजर और व्यर्थ भूमी है निक्शन है राजस्तान में मिट्टी का सरवादिक अवनाली का परदन करने वाली नदी कौन सी है तो चंबल नदी है जो कि सरवादी के अवनाली का परदन करती है निक्षन है मीठे पानी की एशिया की सबसे बड़ी जील कौन सी है तो जैसमन जील है जो कि एशिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की जील है निक्षन है लूनी नदी का जल किस स्तान के बाद खारा होता है तो बालोतरा बाड मेर के बाद में लूनी नदी का जल खारा हो जाता है निक्षन है भारत की दूसरी सबसे बड़ी खारे पानी की जील कौन सी है तो सामर जील है दूसरी सबसे बड़ी खारे पानी की जील नेक्षन है राजस्तान की सबसे उची जील कौन सी है तो नकी जील है सबसे उची जील नेक्षन है राजस्तान की मरू गंगा और जीवन रेखा नदी किसे कहा जाता है तो इंद्रा गांदी नहर को कहा जाता है मरू गंगा और जीवनरेका के नाम से नेकशन है बान गंगा और राजस्तान के किन तीन जिलों में बहती है तो जैपुर, दोसा, भरतपुर इन तीन जिलों में बैती है बांड गंगा नदी नेक्शन है माही बजाज सागर प्रियोजना का फैलाव शेत्र है तो राजस्तान और मद्यप्रदेश है माही बजाज सागर प्रियोजना का फैलाव शेत्र है नेक्शन है बनी ठणी पेंटिंग शेली का सम्मंद किस शहर से है तो किशंगड से समंदित है बनी ठणी पेंटिंग शेली